Hello friends, I am Manu Sharma and this is Civil Section. Welcome you all here. Friends, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास सेवन Science का Chapter 3, जिसका नाम है animal fibres wool and silk. यानी कि इस चैप्टर में हम जानेंगे दो इम्पॉर्टेंट एनिमल फाइबर्स के बारे में जिनका नाम है वूल एंड सिल्क। लेकिन फ्रेंड्स, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम देखेंगे कि इस चैप्टर में हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखेंगे चैप्टर का इंट्रोडक्शन, उसके बाद हम देखेंगे कि एनिमल से हमें कौन-कौन से फाइबर्स मिलते हैं, फिर हम देखेंगे ऐसे कौन-कौन से एनिमल्स हैं जो वूल को यील्ड करते हैं, यानी जिनके ऊपर हमें वूल मिलता है। उसके बाद हम देखेंगे शीप फार्मिंग के बारे में, फिर हम जानेंगे कि शेयरिंग और प्रोसेसिंग ऑफ वूल कैसे किया जाता है। उसके बाद हम देखेंगे इंडिया में वूल प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन-कौन से हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि कौन-कौन सी वूल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ हैं, यानी मेजर वूल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं। उसके बाद हम जानेंगे सिल्क क्या होता है और ये कैसे बनता है। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि सिल्क मॉथ जो होता है उसकी लाइफ साइकिल कैसे होती है। वैरायटीज़ ऑफ सिल्क के बारे में हम जानेंगे और कैसे सिल्क को प्रोसेस किया जाता है उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। और major silk producing states India के अंदर कौन-कौन से हैं उसको भी हम देखने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स, इन सभी टॉपिक्स को हम वन बाय वन डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने पुरानी क्लासेस यानी जो हमारी पहले की क्लासेस हैं उसके अंदर हमने प्लांट फाइबर्स के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने cotton, jute, coir, flax, hemp ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स देखे थे। ये सारे के सारे जो हैं वो प्लांट फाइबर्स होते हैं और इनसे वैरायटी ऑफ फैब्रिक्स बनते हैं, यानी कि बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कपड़े इससे बनते हैं जो कि हमें हीट, कोल्ड, रेन, डस्ट और इंसेक्ट से बचाते हैं, यानी हमें जो प्रोटेक्ट करते हैं, राइट। लेकिन फ्रेंड्स, 7th क्लास के अंदर हम एनिमल फाइबर्स के बारे में पढ़ने वाले हैं जो कि दो टाइप के हैं, एक है वूल और एक है सिल्क। यानी कि एनिमल से जो हमें फाइबर मिलते हैं वो है वूल एंड सिल्क। तो फ्रेंड्स, वूल और सिल्क जो हैं दो बहुत ही इम्पॉर्टेंट फाइबर्स हैं जो कि हमें एनिमल से मिलते हैं। वूल कहाँ से मिलता है? वूल हमें मिलता है शीप, गॉट, याक या कैमल जैसे जो एनिमल्स होते हैं उनके फ्लीस या जिसको हम हेयर बोलते हैं उससे मिलता है। इसके अलावा अगर हम सिल्क की बात करें तो सिल्क हमें मिलता है जो सिल्क वॉर्म होता है, जब वो सलाइवा सीक्रेट करता है, यानी जो उसका सलिवरी सीक्रेशन होता है उससे हमें सिल्क मिलता है। तो हम इन सभी टॉपिक्स को डिटेल में पढ़ने वाले हैं कि कैसे हम लोग को सिल्क मिलता है और कैसे हमें वूल मिलता है, राइट। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे वूल की। तो वूल जो है, इससे जो कपड़े बनते हैं उसको हम सर्दियों में पहनते हैं, विंटर में पहनते हैं। क्यों हम सर्दियों में पहनते हैं? क्योंकि वूल हमें गर्म रखने का काम करती है सर्दियों में, क्योंकि सर्दियों में बहुत ठंड होती है और हमें गर्म रखने के लिए कुछ ऐसे कपड़े चाहिए होते हैं जो हमें ठंड से प्रोटेक्ट कर सकें, तो उसमें वूल हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो वूल कहाँ से मिलती है, यानी ऊन हमें कहाँ से मिलती है? तो फ्रेंड्स, जब हम शीप और गॉट को डोमेस्टिकेट करते हैं, यानी हम उनको जब पालते हैं, तो उनके जो फ्लीस होते हैं, यानी उनके जो हेयर होते हैं, उनके जो बाल होते हैं, उससे हमें वूल मिलती है, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स, कुछ क्वांटिटी में ये हमको कैमल, याक और रैबिट से भी मिलती है, यानी इन सभी एनिमल से हमको वूल मिलती है। वूल जो इनसे हमें मिलती है वो बहुत ज़्यादा वर्सेटाइल होती है, यानी वैरायटीज़ डिफरेंट डिफरेंट होती हैं, ड्यूरेबल होती है, यानी कि काफ़ी लंबी चलती है, और ये जो फाइबर होता है ये इलास्टिक फाइबर होता है, यानी इसके अंदर लोच होती है, इसके अंदर इलास्टिसिटी होती है, राइट। इसके अलावा वूल जो होता है ये बहुत ज़्यादा लाइट, सॉफ्ट, थिक और रिंकल रेसिस्टेंट होता है, यानी इस पर सलवटें नहीं पड़ती हैं। इसके अलावा क्योंकि ये हमें हेयर से मिल रहा है और जो हेयर होते हैं वो प्रोटीन से बने हुए होते हैं, इसीलिए वूल भी जो है वो किससे बनी हुई होती है, वो प्रोटीन से मिलके बनी हुई होती है। तो फ्रेंड्स, जो शीप के फ्लीस होते हैं, सॉरी यहाँ पे शीप है, तो शीप के जो फ्लीस होते हैं यानी जो उसके हेयर होते हैं उसको धागे में स्पन किया जाता है, यानी उसे यार्न बनाया जाता है, और फिर उस धागे से वुलन की क्लोथ बनते हैं वीविंग के थ्रू, यानी वीविंग एक प्रोसेस है जिससे हम वुलन के कपड़े बनाते हैं और जिसको हम पहनते हैं, राइट। तो फ्रेंड्स, ये जो टॉपिक है यानी फाइबर से यार्न बनना और यार्न से फैब्रिक बनना, इसको हम क्लास सिक्स की Science में बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं। तो अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस को फॉलो नहीं किया है तो आप पहले हमारे उन वीडियोस को फॉलो कर लें, उनको देख लें, जिससे कि आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाए और आप चीज़ों को कोरिलेट कर पाएँ, राइट। तो फ्रेंड्स, प्रोसेस क्या होता है कि जो फाइबर होता है, फाइबर से बनता है यार्न और यार्न से बनता है फैब्रिक, राइट। तो ये प्रोसेस चलता है। तो जो फ्लीस ऑफ शीप होते हैं, यानी कि जो शीप के हेयर होते हैं, वो भी एक तरीके का फाइबर है। उस फाइबर से यार्न बनता है, यानी उसे धागा बनता है, और उस धागे से फिर कपड़े बनाए जाते हैं वीविंग प्रोसेस के थ्रू या निटिंग प्रोसेस के थ्रू, राइट। तो फ्रेंड्स, I hope आपको समझ आ गया होगा वूल कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और हमें कहाँ कहाँ से मिलती है। अब हम देखते हैं डिटेल में कि वो कौन-कौन से एनिमल्स होते हैं जिससे हमें वूल मिलती है। तो सबसे पहला एनिमल है शीप। तो फ्रेंड्स, शीप की बहुत सारी ब्रीड्स होती हैं और ये हमको वूल देते हैं, यानी ये हमको ऊन देते हैं। और ये जो ऊन होती है ये बहुत अच्छी होती है, शाइनिंग होती है, लेंथ अच्छी होती है और रिंकल रेसिस्टेंट भी होती है, राइट। इसके अलावा अगर हम कुछ इंडियन ब्रीड की बात करें, यानी कि जो इंडियन प्रजातियां हैं शीप की, वो कौन-कौन सी हैं? वो है गड्डी, लोही, बकरवाल, बीकानेरी, रामपुर बुशेर, राइट। तो ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडियन ब्रीड्स हैं जिससे हमें बहुत अच्छी वूल मिलती है। इसके अलावा अगर हम सबसे अच्छी वूल की बात करें, सबसे फाइन वूल की बात करें, तो वो मिलती है हमें मेरिनो शीप से, राइट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ आ गया होगा कि शीप से हमें कितनी ज़्यादा वैरायटी मिलती है वूल की और कितनी अच्छी क्वालिटी मिलती है। अब हम देखते हैं कुछ और एनिमल जिनसे हमें वूल मिलती है। तो इसमें एक नाम आता है गोट का। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम इंपॉर्टेंट ब्रीड की बात करें कि गोट की इंपॉर्टेंट ब्रीड इंडिया के अंदर कौन-कौन सी हैं, तो वो है कश्मीरी, गड्डी, चंबा और अंगोरा। तो ये क्या है, ये गोट की ब्रीड्स हैं जिनसे हमें बहुत अच्छी क्वालिटी की वूल मिलती है। और सबसे अच्छी जो हमको वूल मिलती है गोट से वो है अंगोरा गोट। तो जो अंगोरा गोट से हमें वूल मिलता है या फाइबर मिलता है उसको मोहेर कहा जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हो जाती हैं जो कभी एग्ज़ाम में डायरेक्टली पूछ ली जाती हैं, एमसीक्यू के अंदर या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस की तरह ये आ जाते हैं। तो इनके बारे में पता होना चाहिए कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं, राइट। इसके अलावा नेक्स्ट एनिमल है कैमल यानी ऊँट। तो कैमल से भी हमें वूल मिलती है। तो जो कैमल की बॉडी होती है उस पे जो हेयर आते हैं वो भी एज अ वूल यूज़ किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स कुछ कैमल्स ऐसे हैं जैसे साइबेरिया के बैक्ट्रियन कैमल हैं, मंगोलिया, चाइना। तो ये कुछ कंट्रीज़ हैं जैसे साइबेरिया, मंगोलिया, चाइना, ये हमें बेस्ट क्वालिटी की वूल प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा अगर हम मेल कैमल की बात करें तो जो मेल कैमल होता है उस पर ऑन एन एवरेज अगर हम एनुअली देखें यानी सालाना देखें तो एवरेज जो उसके ऊपर हमें वूल मिलती है यानी उससे जो हमें वूल मिलती है वो है 12 टू 15 केजी, यानी एक मेल कैमल से एक साल में हमें लगभग 12 से 15 किलोग्राम वूल मिल जाती है। और अगर हम फीमेल कैमल की बात करें तो फीमेल कैमल से एनुअली लगभग 6 से 8 किलोग्राम वूल मिल जाती है, राइट। और अगर हम बेस्ट क्वालिटी की वूल की बात करें जो हमें कैमल से मिलती है तो वो है अल्पाका एंड ललामा, जो कि साउथ अमेरिका के कैमल्स हैं और इनके ऊपर बहुत ही फाइन, सॉफ्ट और लश्रस, लश्रस यानी कि जो शाइनिंग होती है वूल, ऐसी वूल हमें मिलती है। तो इसमें याद रखना है कैमल के अंदर कौन सी बेस्ट ब्रीड होती है, वो है अल्पाका एंड ललामा, राइट। अब हम नेक्स्ट एनिमल की बात करें तो वो है रैबिट। तो फ्रेंड्स रैबिट के जो हेयर होते हैं आपको पता ही होगा बहुत सॉफ्ट होते हैं, तो उससे भी हमें वूल मिलती है। और अगर हम बेस्ट ब्रीड की बात करें रैबिट के अंदर तो अंगोरा रैबिट जो होता है उससे हमें बहुत अच्छी क्वालिटी की वूल मिलती है, राइट। और अगर हम नेक्स्ट एनिमल की बात करें तो वो है याक। तो याक से भी हमें बहुत अच्छी वूल मिलती है और नॉर्मली याक जो होते हैं लद्दाख और तिब्बत में पाए जाते हैं, राइट। तो फ्रेंड्स ये कुछ एनिमल्स हैं जिनसे हमें बहुत ज़्यादा वूल मिलती है।
और बहुत ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटी की वूल हम लोग को यहाँ से मिलती है, राइट। तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे शीप फार्मिंग के बारे में कि जो शीप फार्मिंग है वो किस तरीके से की जाती है, यानी किस तरीके से शीप को डोमेस्टिकेट किया जाता है और उससे हमें ऊन मिलती है। तो फ्रेंड्स शीप फार्मिंग के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं, उसमें रियरिंग आता है और उसमें शीप का डोमेस्टिकेशन आता है, यानी कि शीप को जब पाला जाता है उसकी वूल के लिए, मीट के लिए, हाइड्स के लिए, तो उसको हम लोग बोलते हैं रियरिंग ऑफ शीप, राइट। तो शीप फार्मिंग जो होता है इकोनॉमिकली बहुत बेनिफिशियल होता है फार्मर्स के लिए, यानी जो फार्मर्स किसान जो होते हैं उनके लिए आर्थिक दृष्टि से बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद ये होता है। और कौन से फार्मर? ऐसे फार्मर जो स्पेशली एरिड या सेमी एरिड या माउंटेनियस रीजन में रहते हैं, यानी कि जहाँ पे बारिश बहुत कम होती है या जो माउंटेन वाले एरियाज़ हैं जहाँ के किसान बहुत गरीब हैं, उन किसानों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है शीप फार्मिंग। तो नॉर्मली अगर शीप की बात की जाए तो इनको ड्राई लैंड पर या फिर जहाँ पे बहुत कम बारिश होती है उस जगह पर इनको रियर किया जाता है, इनको पाला जाता है, इनको डोमेस्टिकेट किया जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स ये जो एनिमल है ये नॉर्मली ग्रुप्स में ही रहते हैं और ग्रुप्स में ही मूव करते हैं और इनकी ग्रुप को फ्लॉक कहा जाता है। तो ये जो शीप का ग्रुप होता है, यानी ये जो शीप होते हैं इनके ग्रुप को हर्ड भी कहते हैं, यानी झुंड भी कहा जाता है। इनका जो लाइफ स्पैन होता है, यानी इनका जो जीवन होता है वो 10 से 12 साल का होता है, यानी एक शीप लगभग 10 से 12 साल जीता है, राइट। इसके अलावा फ्रेंड शीप और गॉट का जेस्टेशन यानी प्रेगनेंसी पीरियड जो होता है वो लगभग 5 मंथ्स का होता है, राइट। तो ये कुछ फैक्चुअल चीज़ें हैं जिनको याद रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और वो कौन-कौन सी फैक्चुअल चीज़ें हैं कि इनका लाइफ स्पैन जो होता है लगभग 10 से 12 साल का होता है, यानी ये इतना जीते हैं, 10 से 12 साल तक जीते हैं। और अगर हम शीप और गॉट की बात करें तो इनका जेस्टेशन या प्रेगनेंसी पीरियड जो होता है वो लगभग 5 मंथ्स का होता है, राइट। अब हम बात करते हैं शीप के शेल्टर के बारे में कि शीप का जो शेल्टर होता है वो कैसा होता है, यानी कहाँ पर इनको रखा जाता है। तो फ्रेंड्स नॉर्मली शीप के लिए बहुत ज़्यादा कोई अच्छी एलाबोरेटेड हाउसिंग फैसिलिटीज़ नहीं चाहिए होती हैं कि उसको स्पेसिफिकली ये चीज़ चाहिए ही चाहिए। उनके लिए जो घर होता है, उनका जो शेल्टर होता है वो नॉर्मली छायादार होना चाहिए। इसके अलावा जो गनी बैग्स होते हैं, यानी वो जो बोरे होते हैं, उतना ही काफ़ी होता है इनको प्रोटेक्शन देने के लिए। प्रोटेक्शन कहाँ से देना होता है इनको? सन, रेन, विंड या जो नेचुरल एनिमीज़ इनके होते हैं उनसे इन्हें प्रोटेक्शन देना होता है। तो इनके लिए बहुत ज़्यादा एलाबोरेटेड हाउसिंग फैसिलिटीज़ नहीं चाहिए होती हैं। सिंपल सा छायादार घर होना चाहिए जिसमें आप नीचे ज़मीन पर गनी बैग्स या जो बोरे जो होते हैं उनको बिछा सकते हैं, क्योंकि इनको बस प्रोटेक्ट करना होता है सन, रेन, विंड और इनके नेचुरल एनिमीज़ से। इसके अलावा इनका जो शेल्टर होता है वो एकदम सूखा होना चाहिए और वेल वेंटिलेटेड होना चाहिए, यानी कि उसमें आराम से हवा जो है वो पास होनी चाहिए, राइट। अगर इनका जो शेल्टर है वो वार्म है और वो क्लोज है तो उसको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इनकी बॉडी के ऊपर ऑलरेडी काफ़ी सारा वूल होता है और अगर इनको गर्म एरिया में रखा जाएगा तो इससे उनको स्वेटिंग होगी, यानी उनको पसीना आएगा और पसीने की वजह से ये बहुत जल्दी कोल्ड पकड़ लेंगे, यानी ये बहुत जल्दी सर्दी पकड़ लेंगे और बीमार पड़ जाएंगे, जो कि इनके लिए अच्छा नहीं होता, राइट। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि शीप का शेल्टर कैसा होना चाहिए। अब हम बात करते हैं इनके लिए फूड एंड वाटर किस तरीके का होना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये आपको पता होगा कि शीप जो होते हैं वो हर्बीवोर होते हैं, यानी कि ये घास, पौधे, फूल, पत्ते ऐसी चीज़ें ये खाते हैं, ये मीट वगैरह नहीं खाते। तो ऐसे एनिमल्स को हर्बीवोर कहा जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको समझना है कि हर्बीवोर, कार्निवोर, ओमनीवोर ये क्या होते हैं तो आप हमारी क्लास सिक्स की Science की वीडियोज़ जो हैं उनको फॉलो कर सकते हैं। उसमें हमने बहुत डिटेल में समझने की कोशिश की है कि हर्बीवोर, कार्निवोर, ओमनीवोर क्या होते हैं, राइट। तो शीप जो है वो एक हर्बीवोर एनिमल होता है और इनका जो मेन फूड होता है वो ग्रासेस, लीव्स और ग्रेन्स होते हैं, राइट। और ये बहुत ही एक्टिव ग्रेजर होते हैं। ग्रेज मतलब होता है चरना। तो ये बहुत ज़्यादा मतलब छोटे से छोटा प्लांट भी अगर ज़मीन पे लगा हुआ होता है तो उसको भी आराम से ये ग्रेज कर लेते हैं। तो यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा एक्टिव ग्रेजर होते हैं और नॉर्मली ये एक दिन में दो बार खाते हैं, राइट। इसके अलावा जो वैकेंट फील्ड होती हैं, यानी जो बड़ी-बड़ी खाली मैदान होते हैं, वहाँ पे इनको ग्रेजिंग के लिए छोड़ देना चाहिए। ये वहाँ पे बहुत अच्छे से ग्रेज कर पाते हैं, राइट। ग्रेजिंग के अलावा शीप के लिए कौन-कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं? तो खाने में ग्रेजिंग के अलावा शीप के लिए पल्सेस, कॉर्न, ज्वार, ऑयल केक्स, इन सब का मिक्सचर होना चाहिए जिससे इनको प्रॉपर प्रोटीन मिल सके, न्यूट्रिएंट्स मिल सके, राइट। तो जितना इनको प्रोटीन मिलता है उनके ऊपर वूल भी बहुत ही अच्छी आती है। इसके अलावा फ्रेंड्स शीप को ब्रीडिंग के लिए कैसे चुनना चाहिए? तो ऐसे पेरेंट्स या ऐसे शीप को चुनना चाहिए ब्रीडिंग के लिए जिनकी डिज़ायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स हों और जिनके हेयर यानी जो अंडर हेयर्स होते हैं वो काफ़ी अच्छे हों, अच्छी क्वालिटी के हों। तो ऐसे ही शीप को ब्रीडिंग के लिए चुनना चाहिए। तो जब पेरेंट्स को सेलेक्ट कर लिया जाता है ब्रीडिंग के लिए तो फिर उनको नेचुरल कंडीशन में मेट करवाया जाता है। उसके बाद में ये जो प्रोसेस है पेरेंट्स को सेलेक्ट करने का, यानी किस तरीके का ऑफस्प्रिंग चाहिए जिससे अच्छी क्वालिटी की वूल मिल सके, तो पेरेंट्स को चुना गया था यहाँ पे। तो जब पेरेंट्स को सेलेक्ट किया जाता है तो ऐसे प्रोसेस को सेलेक्टिव ब्रीडिंग कहा जाता है, क्योंकि हमने यहाँ पे पेरेंट्स को चूज़ किया कि कौन से पेरेंट्स जो हैं वो अच्छे हैं और फिर उनका ब्रीडिंग करवाया गया, राइट। तो ऐसे प्रोसेस को सेलेक्टिव ब्रीडिंग कहा जाता है। एक शीप नॉर्मली एक से तीन शीप को बर्थ करता है, राइट। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि शीप की ब्रीडिंग किस तरीके से करवाई जाती है। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की, जिसमें हम बात करेंगे शियरिंग की। तो फ्रेंड्स शियरिंग का मतलब क्या होता है? तो फ्रेंड्स शियरिंग का मतलब होता है शीप की बॉडी से फ्लीस यानी कि हेयर को रिमूव करने का जो प्रोसेस होता है उसको शेयरिंग कहते हैं। और इसको जो पर्सन रिमूव करता है यानी वूल को शीप की बॉडी से जो रिमूव करता है पर्सन उसको शेयरर कहा जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स शेयरिंग से पहले एनिमल्स को बाथ दिया जाता है, उनको नहलाया जाता है और उनको अच्छे से सुखाया जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स शेयरिंग के बाद में जो उनके हेयर होते हैं, उनके जो फ्लीस होते हैं यानी शीप के जो बाल होते हैं, वूल होती है, उनको मैनुअली भी रिमूव किया जा सकता है with the help of clippers और the pair of scissors, यानी कि कैंची या फिर क्लिपर्स की सहायता से उनके हेयर को मैनुअली रिमूव किया जाता है, या फिर जो शेयरिंग मशीन होती है उसके थ्रू भी शेयरिंग को किया जाता है, राइट। यानी कि मशीन्स के थ्रू भी शेयरिंग प्रोसेस को डन किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स मशीन से जो रिमूवल ऑफ वूल होता है यानी जो उनके फ्लीस को रिमूव किया जाता है, ये इजी होता है, क्विकर होता है और यूनिफॉर्म शेयरिंग होती है। अगर हाथ से काटते हैं बालों को या हाथ से रिमूव करते हैं वूल को तो वो यूनिफॉर्म नहीं आती, वो छोटे बड़े कट जाते हैं, राइट। लेकिन मशीन की सहायता से जो शेयरिंग होती है वो बिल्कुल इवन होती है, यूनिफॉर्म होती है, राइट, और इजी भी होती है और जल्दी भी होती है। तो नॉर्मली आज के टाइम पर मशीन का ही इस्तेमाल किया जाता है वूल को रिमूव करने के लिए। इसके अलावा जो फ्लॉक्स होते हैं यानी कि इनका जो ग्रुप होता है शीप का, इनको साल में दो बार शॉर्न किया जाता है, यानी दो बार इनकी बॉडी से हेयर को रिमूव किया जाता है। और ये टाइम पीरियड कब से कब तक का होता है? ये मार्च टू अप्रैल का टाइम पीरियड होता है, यानी मार्च से अप्रैल के बीच में, और जो सितंबर टू अक्टूबर का टाइम पीरियड होता है उस टाइम पर इनके फ्लीस को रिमूव किया जाता है। तो मार्च से अप्रैल तक का टाइम पीरियड जो होता है ये विंटर सीजन के बाद वाला टाइम होता है, और जो सितंबर से अक्टूबर तक का टाइम पीरियड होता है ये रेनी सीजन के बाद वाला टाइम होता है। तो यही बेस्ट टाइम होता है इनकी बॉडी से वूल को या जो उनके फ्लीस होते हैं उनको रिमूव करने का, राइट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ आ गया होगा कि शेयरिंग प्रोसेस कैसे किया जाता है और इसका मतलब क्या होता है। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे कि जो वूल को रिमूव किया गया उसके ऊपर प्रोसेसिंग कैसे किया जाता है, यानी कि हमने डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स देखे। उस स्टेप में क्या था कि किस तरीके से शीप को रियर किया जाता है, कैसे उसकी ब्रीडिंग करवाई जाती है, क्या उसका फूड होता है, शेल्टर कैसा होना चाहिए। फिर हमने देखा शेयरिंग कैसे होती है उसकी। उसके बाद हम देखेंगे कि जब शीप की बॉडी से वूल को रिमूव कर लिया गया है तो उस वूल का अब क्या होता है, तो उस वूल के ऊपर क्या होता है, प्रोसेसिंग होती है और ये जो वूल फाइबर है इसको फैब्रिक में कन्वर्ट किया जाता है। तो इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स होते हैं। तो उन स्टेप्स में क्या होता है, पहला स्टेप जो होता है वो होता है स्कोरिंग। तो फ्रेंड्स स्कोरिंग का मतलब क्या है, तो जो रॉ शियर्ड वूल होती है, यानी कि जैसे जिस टाइम पर शेयरर ने वूल को रिमूव किया, वूल को शेयर किया, उसके बाद में वो जो रिमूव्ड वूल है, यानी जो वूल को हटाया गया है, उसको डिटर्जेंट वाले पानी में वॉश किया जाता है, राइट। और इसको टैंक्स में, अल्काली वाले टैंक्स में रखा जाता है, जिससे कि इसके अंदर जितना भी गंदगी भरी हुई है उस वूल के अंदर, ग्रीस, डस्ट, डर्ट वगैरह, वो सब चीज़ जो है वो हट जाए। तो उसी प्रोसेस को बोलते हैं स्कोरिंग, राइट। तो हमने क्या देखा कि पहले तो वूल को रिमूव किया गया, वूल के बाद में क्या हुआ, जब रिमूव कर लिया गया तो नेक्स्ट प्रोसेस होता है स्कोरिंग। स्कोरिंग में क्या काम करते हैं, वो जो रिमूव्ड वूल है या जो फ्लीस है, इनको साफ़ किया जाता है डिटर्जेंट के पानी में, जिससे इसके अंदर जितनी भी गंदगी भरी हुई है वो गंदगी बिल्कुल निकल जाए। उसके बाद होता है सॉर्टिंग। सॉर्टिंग में क्या होता है कि जो शीप के हेयर होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट टेक्सचर के होते हैं, तो जो सेम टाइप के हैं उनको अलग कर देना और जो दूसरी वैरायटी के हैं उनको अलग कर देना, इसी को सॉर्टिंग कहा जाता है। तो सॉर्टिंग जो है वो स्कोरिंग के तुरंत बाद किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है ग्रेडिंग का। ग्रेडिंग में ये होता है कि वूल को उसकी लेंथ, कलर, टेक्सचर और ईज़ ऑफ डाइंग के बेस पर उनको सेपरेट किया जाता है या उनको ग्रुप किया जाता है, तो इसी को ग्रेडिंग कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है डाइंग। डाइंग में क्या होता है कि जो वूल है, क्योंकि वो पर्टिकुलर कलर के अंदर ही आती है, नॉर्मली ब्लैक, ब्राउन या वाइट कलर में वो आती है, तो यहाँ पे जो कलर चॉइसेस है बहुत लिमिटेड हो जाती है, तो इसीलिए जो डिफरेंट डिफरेंट वूल होती है उसको डिफरेंट डिफरेंट कलर में डाई किया जाता है, तभी हमको अलग-अलग कलर की वूल मिलती है, राइट। तो ग्रेडिंग के बाद में क्या होता है, वो जो फाइबर है उसको अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिफरेंट कलर में डाई किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है स्पिनिंग। स्पिनिंग में क्या होता है कि जो फाइबर होता है उसको ऑयल किया जाता है, उसको स्ट्रेट किया जाता है, वॉश किया जाता है और जो फाइबर है उसको ट्विस्ट किया जाता है, ट्विस्ट करके यानी कि उसको यार्न में कन्वर्ट किया जाता है। अब जब ये धागा बन जाता है, उस धागे से फिर क्या होता है, उससे वीविंग और निटिंग का प्रोसेस फॉलो किया जाता है, यानी कि उस धागे को फिर फैब्रिक में कन्वर्ट किया जाता है। कौन से मेथड से? वीविंग से और निटिंग से। तो आपने देखा होगा सर्दियों में इंडियन जो फैमिलीज़ होती हैं वहाँ पर घरों में निटिंग प्रोसेस बहुत ही आम है, यानी वूल की हेल्प से स्वेटर बनाए जाते हैं। तो जो मम्मी एक धागे का यूज़ करती है ना, एक धागे का यूज़ करके पूरा का पूरा स्वेटर तैयार करते हैं, तो उसको निटिंग कहा जाता है। उसके बाद क्या होगा, स्पिनिंग के बाद में वीविंग और निटिंग का प्रोसेस होता है। तो जो शॉर्टर फाइबर होते हैं उनको स्पन किया जाता है, उनको वुलन क्लोथ्स में वीव किया जाता है, उनसे फैब्रिक बनाया जाता है, और जो लार्जर फाइबर होते हैं उनसे निटिंग का प्रोसेस किया जाता है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ आ गया होगा किस तरीके से वूल से फैब्रिक बनता है, यानी वूल क्या है, एक फाइबर है और फाइबर से किस तरीके से फैब्रिक बना। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोसेस है, यानी इतने स्टेप्स फॉलो करने के बाद हमारे पास तब स्वेटर पहुँचता है जिसको हम सर्दियों में पहनते हैं, राइट। तो I hope friends ये आपको चीज़ समझ आ गई होगी। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे कि वूल प्रोड्यूसिंग स्टेट्स इंडिया में कौन-कौन से हैं, यानी मेजर वूल प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन-कौन से हैं। तो फ्रेंड्स वो हैं जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। तो ये कुछ मेजर वूल प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं इंडिया के अंदर। और अगर हम कंट्रीज़ की बात करें तो मेजर वूल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं, वो है ऑस्ट्रेलिया। तो फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया की अगर हम लोग बात करें तो वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है वूल का ऑस्ट्रेलिया। ये जितनी भी वर्ल्ड में वूल की सप्लाई होती है उसमें से 29% वूल की सप्लाई सिर्फ और सिर्फ ऑस्ट्रेलिया से ही होती है। इसके अलावा New Zealand, South Africa, Uruguay, China और अर्जेंटीना। तो ये कुछ मेजर वूल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ हैं, राइट। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि वूल प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन-कौन से हैं, वूल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं और किस तरीके से वूल फाइबर से फैब्रिक बनता है, राइट। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे सिल्क के बारे में। तो फ्रेंड्स ये सेकेंड हाफ है चैप्टर का, क्योंकि चैप्टर टू पार्ट्स में कैटेगराइज था, वूल में और सिल्क में। और वूल हम लोग पढ़ चुके हैं, कवर कर चुके हैं। अब हमें बात करनी है सिल्क की, कि सिल्क किस तरीके से बनता है। तो फ्रेंड्स सिल्क भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एनिमल फाइबर है। ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, लश्रस होता है, लश्रस मतलब शाइनिंग होता है, सॉफ्ट होता है, हार्ड होता है और ये लॉन्ग लॉन्ग यानी लंबे लंबे कॉन्टीन्यूस स्ट्रैंड्स यानी जो धागे होते हैं उसमें इसको प्रोड्यूस किया जाता है। ये भी किससे बना होता है? प्रोटीन से बना हुआ होता है। और ये किससे मिलता है हमें? सिल्क वॉर्म से मिलता है, राइट। इसको भी यानी सिल्क को भी रियर किया जाता है। और जैसे हमने वूल का देखा था ना, वूल में किस तरीके से शीप को रियर किया गया और कैसे उसको पूरा मैनेज किया गया, स्टेप्स थे उसके अंदर, बिल्कुल ऐसे ही स्टेप्स सिल्क वॉर्म से भी सिल्क ऑब्टेन करने के लिए फॉलो किए जाते हैं। तो इस तरीके से स्टेप्स को फॉलो करके जो हमें सिल्क मिलता है उस पूरे प्रोसेस को सेरिकल्चर कहा जाता है। यानी कि सिल्क वॉर्म से सिल्क को ऑब्टेन करने का जो प्रोसेस है उसी को सेरिकल्चर कहते हैं। और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टर्म है, एग्जाम में बहुत बार पूछी जाती है, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स सिल्क जो है वो किससे मिलता है हमें? सिल्क वॉर्म के कोकून से मिलता है। अब ये सब चीज़ें क्या हैं, कोकून और ये सेरिकल्चर वगैरह, अभी हम इसको डिटेल में देखने वाले हैं आने वाले स्लाइड्स के अंदर। तो फ्रेंड्स सिल्क वॉर्म का जो लार्वा होता है या जो कैटरपिलर होता है वो क्या काम करता है, वो लगातार अपने सेलिवरी ग्लैंड्स की हेल्प से कुछ स्टिकी स्टिकी फ्लूइड जो है उसको सीक्रेट करता है, उसको रिलीज़ करता है, यानी अपने मुँह से कुछ लार जैसा फ्लूइड जो है वो रिलीज़ करता रहता है और वो एक लंबा सा थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, उसी को हम सिल्क कहते हैं। तो ये जो सिल्क है इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं? इसका इस्तेमाल क्लोथिंग मटेरियल में किया जाता है, यानी कि इससे कपड़े बनाए जाते हैं, राइट। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि सिल्क की कितनी डिमांड होती है और ये कितना ज़्यादा कॉस्टली मिलता है। और अगर हम एंशिएंट टाइम की बात करें तो इसके लिए तो जो राजे महाराजे होते थे वो किस हद तक पेमेंट करने के लिए रेडी रहते थे। और सिल्क रूट्स तो आपने सुना ही होगा एंशिएंट हिस्ट्री के अंदर। तो जो सिल्क रूट है वो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूट रहा है सिल्क के ट्रेड में, राइट। तो सिल्क एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा क्लोथिंग मटेरियल माना जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा सेरीकल्चर का मतलब क्या है और सिल्क को इतना इंपॉर्टेंट क्यों माना जाता है। अब हम देखते हैं कि सिल्क को किस तरीके से ऑब्टेन किया जाता है। तो फ्रेंड्स सिल्क मॉथ जो होती है उसकी एक साइकिल चलती है, एक लाइफ साइकिल चलती है और इस पूरी साइकिल को पूरा करते करते हमको सिल्क मिलता है। तो वेरियस स्टेप्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं कि कौन-कौन से स्टेप्स हैं जिसकी हेल्प से हमको एक सिल्क जो है वो प्रॉपर तरीके से मिल पाता है, वो हम पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले क्या होता है कि जो फीमेल सिल्क मॉथ होती है वो छोटे-छोटे एग जो है वो ले करती है, यानी छोटे-छोटे अंडे देती है बहुत सारे। अब ये जो अंडे होते हैं, ये जो एग्स होते हैं, इनको साफ़ किया जाता है और इनको लगभग 25 डिग्री सेल्सियस की इंक्यूबेशन पीरियड पे रखा जाता है, क्योंकि 25 डिग्री सेल्सियस का जो इंक्यूबेशन होता है या जो टेम्परेचर होता है वो बेस्ट होता है इसमें से लार्वा हैच करने के लिए। यानी जो एग होता है, एग में से लार्वा निकलता है ना, तो उसके लिए 25 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर होना ज़रूरी होता है। फिर इसके बाद में क्या होगा, इसके बाद लार्वा उसमें से हैच होगा या जिसको हम कैटरपिलर भी बोलते हैं। तो ये जो एग होते हैं इसमें से ब्लैक वॉर्म निकलता है जिसको लार्वा कहा जाता है या फिर कैटरपिलर कहा जाता है। लार्वा जो होता है अब मलबरी लीव्स यानी जो शहतूत की पत्तियाँ होती हैं उनको लगातार 3 से 4 हफ्ते तक दिन रात खाता है। यानी जो लार्वा होता है वो 3-4 हफ्ते तक लगातार शहतूत की पत्तियों को खाता है और जिस टाइम पर वो शहतूत की पत्तियाँ यानी कि जो मलबरी लीव्स होती हैं उनको जब ये खाता है उस टाइम पर लगभग 4 बार अपनी स्किन को शेड करता है, यानी कि अपनी स्किन को नीचे गिराता है। तो ये जो प्रोसेस है शेडिंग ऑफ स्किन का, यानी कि जो लार्वा लगभग 4 बार अपनी स्किन को शेड करता है, उस प्रोसेस को, शेडिंग ऑफ स्किन के प्रोसेस को कहा जाता है मॉल्टिंग। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको भी आप याद रखेंगे कि मॉल्टिंग का मतलब क्या होता है। तो मॉल्टिंग में क्या होता है कि जो एग से लार्वा निकला, वो लार्वा क्या करता है, लगातार थ्री टू फोर वीक्स तक मलबरी लीव्स को खाता रहता है और लगभग चार बार अपनी स्किन को शेड ऑफ करता है, यानी कि गिराता है। तो ये जो शेड ऑफ करने का जो प्रोसेस है स्किन को, इसी प्रोसेस को मॉल्टिंग कहा जाता है। इसके अलावा जो लार्वा है डे नाइट डे नाइट खाता है, लगातार खाता है वो, और बहुत तेज़ी से ग्रो करता है, राइट। इसके बाद आता है कोकून, नेक्स्ट स्टेप। तो फ्रेंड्स, जब कैटरपिलर अपने आप को कम्प्लीटली एक सिल्क फाइबर से कवर कर लेता है और प्यूपा में कन्वर्ट हो जाता है, तो इसी कवरिंग को कोकून कहा जाता है। अब ये सब चीज़ें क्या हैं, तो अभी हमने देखा कि सिल्क मॉथ ने क्या किया, एग ले किए, राइट। एग में से क्या हैच हुआ, लार्वा हैच हुआ, राइट। अब ये जो लार्वा है लगातार फीडिंग कर रहा है, और फीडिंग किस चीज़ की कर रहा है, मलबरी लीव्स की। उसके बाद में क्या करता है, ये अपने माउथ से, अपने सलिवरी ग्लैंड्स की हेल्प से कुछ फ्लूइड लाइक स्ट्रक्चर जो है वो सीक्रेट करता रहता है और अपने आप को ये जो लार्वा है पूरा का पूरा कवर कर लेता है, राइट। और इसी को कहा जाता है प्यूपा, राइट। यानी कि ये जो लार्वा है इसी को प्यूपा कहते हैं इस, इस स्टेज पर आकर। और ये जो कवरिंग है, ये जो कवरिंग यहाँ पर हुई है ना, इस कवरिंग को कहा जाता है कोकून, राइट। तो फ्रेंड्स, ये जो कोकून है ना, यही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, इसी को कलेक्ट किया जाता है, यानी ये जो कवरिंग है इसी को कलेक्ट किया जाता है पूरा और इसको प्रोसेस किया जाता है और इससे सिल्क मिलता है। नॉर्मली क्या होता है कि कोकून की नेक्स्ट स्टेज जो होती है वो सिल्क मॉथ होती है, यानी कि इसके तुरंत बाद जो अब नेक्स्ट स्टेज आएगी उसमें वो एडल्ट बन चुका होगा और वो अब नई लाइफ जो है वो कंटिन्यू करने के लिए तैयार हो चुका होता है। लेकिन अगर ये जो कोकून है इसको आप ऐसे ही छोड़ देते हैं तो इसमें से जो प्यूपा है, प्यूपा किस में कन्वर्ट हो जाएगा, मॉथ में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। और ये जो मॉथ है, यानी जो सिल्क मॉथ है, ये उस कोकून से बाहर आ जाएगा, तो वो जो कवरिंग है, वो जो थ्रेड है वो डैमेज हो जाता है। तो इस थ्रेड को डैमेज ही नहीं होने देते फार्मर्स। वो क्या काम करते हैं, वो इसी जो कवरिंग है, यानी ये जो प्यूपा इसके अंदर है, ये साथ में जो इसकी कवरिंग है, इसको कलेक्ट करते हैं और इसी की हेल्प से फिर सिल्क को ऑब्टेन किया जाता है। तो फ्रेंड्स, कुछ सिल्क वॉर्म को बचा लिया जाता है जिससे कि आगे की ब्रीडिंग जो है वो कंटिन्यू हो सके और बाकी के जितने भी प्यूपा होते हैं या जो कोकून होता है उसको कलेक्ट कर लिया जाता है और उससे सिल्क जो है उसको ऑब्टेन किया जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स, I hope आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से हमें सिल्क ऑब्टेन होता है, सिल्क मिलता है, राइट। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे प्रोसेसिंग ऑफ सिल्क की, यानी कि सिल्क के ऊपर प्रोसेसिंग किस तरीके से किया जाता है। तो फ्रेंड्स, अभी तक हमने देखा कि जो फीमेल सिल्क मॉथ थी उसने क्या किया, उसने एग ले किए, राइट। अब उस एग में से क्या हैच हुआ, उसमें से लार्वा हैच हुआ। अब लार्वा ने क्या किया, लगातार शहतूत की पत्तियों को खाया, यानी मलबरी लीव्स को उसने लगातार खाया।
और कैसे खाया? थ्री टू फोर वीक्स तक लगातार उसने खाया और साथ में अपनी स्किन को शेड ऑफ किया। अब ये जो प्रोसेस था शेड ऑफ करने का, उस, उसको क्या कहा गया? उसको मॉल्टिंग कहा गया, राइट। इसके बाद में क्या होता है कि ये जो लार्वा है अपने माउथ से, अपने सलिवरी ग्लैंड्स की हेल्प से एक फ्लूइड लाइक स्ट्रक्चर जो है उसको सीक्रेट करता है, उसको रिलीज़ करता है और अपने आप को वो पूरा का पूरा उसमें कवर कर लेता है। तो अब इस कवरिंग के अंदर जो लार्वा होता है उसको बोलते हैं प्यूपा, और ये जो कवरिंग है इसको कहा जाता है कोकून, राइट। हमने अभी तक यहाँ तक देखा। और यही जो कोकून है यही बनता है सिल्क। तो ये डैमेज नहीं होनी चाहिए, इसका खास ध्यान रखते हैं सिल्क वॉर्म रियरर्स, यानी कि जो सिल्क वॉर्म को रियर करते हैं या जो फार्मर्स होते हैं वो बहुत ध्यान रखते हैं कि ये जो कवरिंग है ये डैमेज ना हो। नॉर्मली क्या होता है कि कुछ प्यूपा जो होते हैं उनको आगे ब्रीडिंग के लिए रख लिया जाता है और बाकी जितनी भी कवरिंग्स होती हैं, बाकी जितना भी कोकून होता है उस कोकून से सिल्क ऑब्टेन किया जाता है। अब वो कैसे किया जाता है वही हमको भी यहाँ पर पढ़ना है। तो यहाँ पे हमने देखना है कि जो कोकून है उसको क्या करते हैं, जो बॉइल्ड वाटर होता है यानी उबलता हुआ पानी होता है उसमें डाल दिया जाता है। यानी कि आप देखें ये जो कवरिंग है ना कोकून की, इसके अंदर प्यूपा है, यानी कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो अभी जी रहा है। अगर एक स्टेप और आगे बढ़ेगा तो वो सिल्क मॉथ बन जाएगा, राइट। लेकिन उसको सिल्क मॉथ बनने नहीं दिया जाता, उससे पहले ही इस, इस पोर्शन को, यानी जो प्यूपा वाला पोर्शन है, कोकून वाला पोर्शन है, इसको बॉइल्ड वाटर में डाल दिया जाता है, जिससे क्या होता है कि अंदर का जो प्यूपा है वो किल हो जाता है, यानी वो मर जाता है, और फिर ये जो कोकून है ये अलग निकल आता है, राइट। और यही जो होता है यही फाइबर होता है। तो ये फाइबर जो है, सिल्क फाइबर जो है, ये सेपरेट आउट हो जाता है और फिर इस सिल्क थ्रेड को कलेक्ट कर लिया जाता है। और इसी प्रोसेस को, यानी कोकून से जो सिल्क थ्रेड कलेक्ट किया गया ना, इस प्रोसेस को रीलिंग कहा जाता है। तो आपको ये भी याद रखना है, ये भी एक इंपॉर्टेंट टर्म है कि रीलिंग का मतलब क्या है, राइट। ये जो रीलिंग प्रोसेस है इसको स्पेशल मशीन में डन किया जाता है और ये जो रिजल्टिंग फाइबर होता है, यानी कि यहाँ पे आपको जो ये सिल्क मिल गया ना, ये सिल्क जो होता है ये रॉ सिल्क होता है, राइट। अब इस रॉ सिल्क को डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में डाई किया जाता है और फिर उस सिल्क फाइबर को कपड़े में कन्वर्ट किया जाता है वीविंग प्रोसेस के थ्रू, राइट। तो इस तरीके से हमें सिल्क के कपड़े मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से हमको सिल्क मिलता है। तो आपने देखा कि कितना क्रूअल मेथड है कि किस तरीके से एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को मारा जा रहा है सिर्फ और सिर्फ अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। इसीलिए हमको ऐसी चीज़ों को, ऐसे जो क्रुएलिटी चीज़ें होती हैं इनको अवॉइड करना चाहिए और हमें ऐसी चीज़ों की डिमांड भी नहीं करनी चाहिए जिससे किसी की ज़िंदगी पे कोई ख़तरा आता है, राइट। तो ये इनिशिएटिव हम लोग इंडिविजुअल लेवल पर ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ आ गया होगा सेरीकल्चर, मॉल्टिंग, रीलिंग ये सब प्रोसेस कौन-कौन से होते हैं, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्टली इनसे क्वेश्चंस बनते हैं, तो आप ज़्यादा फोकस करेंगे, राइट। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे वैरायटीज़ ऑफ सिल्क के बारे में। तो फ्रेंड्स सिल्क की डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ होती हैं। एक होता है मलबरी सिल्क, एक होता है तासार सिल्क, एक होता है मूगा सिल्क और एक होता है कोसा सिल्क। तो फ्रेंड्स ये जो हैं ये सिल्क की डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ हैं। और इंडिया के अंदर सिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट्स कौन-कौन से हैं, यानी मेजर सिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन-कौन से हैं, वो अब हम देखते हैं। तो फ्रेंड्स मलबरी सिल्क जो है ये मेन वैरायटी है जो इंडिया के अंदर सिल्क प्रोड्यूस किया जाता है उसकी, यानी कि जो मलबरी सिल्क है सबसे ज़्यादा इंडिया के अंदर इसी को प्रोड्यूस किया जाता है। इसके अलावा इंडिया जो है चाइना के बाद में सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है सिल्क का। और अगर हम लोग बात करें 90% सिल्क कहाँ से आता है, तो 90% सिल्क आता है कर्नाटका, आंध्रा और तमिलनाडु से। इसके अलावा और भी कुछ स्टेट्स हैं जो सिल्क को प्रोड्यूस करते हैं, वो हैं आसाम, मध्य प्रदेश और उड़ीसा, राइट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ आ गया होगा कि वूल और सिल्क हमको कैसे मिलते हैं और किस तरीके से कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो किए जाते हैं वूल और सिल्क से फैब्रिक बनाने में, राइट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये चैप्टर समझ आ गया होगा। ये चैप्टर यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको ये चैप्टर देखने के बाद, सुनने के बाद, समझने के बाद कोई भी डाउट आता है तो आप अपने डाउट को हमसे डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज पर पूछ सकते हैं। जैसे कि आप अपने डाउट हमसे यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देंगे। आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, हमारा Twitter हैंडल है at the rate civil section. इसके अलावा आप अपने डाउट हमें मेल भी कर सकते हैं, हमारा ईमेल एड्रेस है civilsection2018@gmail.com। और आप अपने डाउट हमारी वेबसाइट पर भी पुट कर सकते हैं जिसका एड्रेस है www.civilsection.com। और फ्रेंड्स अगर आपको लगता है कि हमें हमारे वीडियोस में कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो आप हमें सजेस्ट भी कर सकते हैं। अगर आपके सजेशंस हमें सही लगेंगे तो हम उन्हें अपने आने वाले वीडियोस में ज़रूर शामिल करेंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक यू।